Assalaamu Alaikum friends, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग खैरियत से होंगे। तो आज की इस क्लास में हम सेट बिल्डर फॉर्म के सेकेंड पार्ट पर स्टडी करते हैं। उससे पहले जो है Set Notation देख लेंगे हम लोग, कुछ इस तरह से रहेंगे। देखिए, फर्स्ट वाला जो आएगा नेचुरल नंबर, सेकंड वाला जो है होल नंबर, थर्ड वाला जो है इंटीजर, फोर्थ वाला जो सिंबल आएगा बिलोंग्स टू, फिफ्थ जो है not belongs to, और सिक्स जो आ रहा है x less than और इक्वल टू 6, सेवन्थ जो आ रहा है x less than 6। यानी कि इन टर्म्स का इस्तेमाल होगा जब हम लोग सेट बिल्डर फॉर्म के टॉपिक को स्टडी करेंगे इस video में। तो चलिए आते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों को एक नोट पॉइंट बतला दूँ। जब भी हम सेट बिल्डर फॉर्म कर रहे हैं तो अगर आप लोगों को इस टर्म्स जैसे कोई नंबर्स दिख रहे हैं, यानी कि 2x, 3y, 6k, 5m etcetera, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है जब भी कौन से भी नंबर के साथ अगर कोई अल्फ़ाबेट आता है, it means that कि वो उसका टेबल है, यानी कि वो उसका मल्टीपल है। समझ में आ रहा फ्रेंड्स? किसी भी नंबर के साथ अल्फ़ाबेट आने का मीनिंग ये होता है कि वो उसका टेबल होता है। समझ में आ रहा फ्रेंड्स? जैसा कि देखिए एग्जाम्पल, मैं 2x लिया हूँ। 2x का क्या मतलब है? 2 इंटू एक्स है वो। अगर x की जगह पे अगर आप नेचुरल नंबर को रखेंगे, if x belongs to N, तो कुछ इस तरह से रहेगा। देखिए, अगर x की जगह पे होल नंबर रहेगा, यानी कि if x belongs to W, तो कुछ इस तरह से आएगा। देखिए, फिर उसी तरह से देखिए, अगर 3y लिया एग्जाम्पल में, तो 3y का क्या मतलब है? 3 इंटू वाई है। अगर y की जगह पे मैं नेचुरल नंबर्स लिया, यानी कि if y belongs to N, तो कुछ इस तरह से रहेगा। देखिए 3 का टेबल। अगर y की जगह पे होल नंबर रहेगा, यानी कि if y belongs to W, तो कुछ इस तरह से रहेगा। देखिए, अभी बात ये रहेंगी फ्रेंड्स, अब ये बिलोंग्स टू क्या है, not belongs to क्या है। मैं video के आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को कुछ एग्जाम्पल समझा देकर सेट बिल्डर फॉर्म पर आता हूँ। देखिए, सपोज कुछ इस तरह से सेट आ रहा है 2 3 5 7। तो अभी इस सेट में जो है, अगर मैं ये लिखा कि 2 और a लिखा, क्या मतलब जगह छोड़ रहा हूँ देखिए 2 और a के बीच में। तो अभी इसके अंदर देखिए 2 जो आ रहा है, 2 को जो है हम लोग एलिमेंट कहेंगे उस सेट का। तो ये 2 जो है उसमें मौजूद हो रहा है या नहीं हो रहा है? जाहिर सी बात है 2 जो है इस ए सेट में मौजूद है, तो बिलोंग्स टू का सिंबल इस्तेमाल करेंगे हम लोग कुछ इस तरह से। फिर उसी तरह से देखिए, अगर मैं 7 गैप ए लिया, अब इस गैप में क्या लिखेंगे हम लोग, बिलोंग्स टू लिखेंगे या not belongs to लिखेंगे? देखिए आप लोग 7 मौजूद है या नहीं, उसके अंदर मौजूद है। देखिए इसके अंदर प्रेजेंट है 7। जब कोई एलिमेंट किसी एलिमेंट में प्रेजेंट होता है तो उसको हम लोग बिलोंग्स टू से इंडिकेट करते हैं, तो 7 बिलोंग्स टू ए। उसी तरह से अगर मैं 4 गैप छोड़ रहा हूँ ए, तो अभी देखिए 4 जो है इस ए सेट में मौजूद नहीं है, यानी ए सेट में प्रेजेंट नहीं है, तो हम लोग उस कंडीशन में not belongs to का सिंबल इस्तेमाल करेंगे कुछ इस तरह से। समझ में आ रहा होगा फ्रेंड्स। तो अभी देखिए हम बिलोंग्स टू और not belongs to तो कर चुके हैं। अभी ये 6th और 7 में ये जो आ रहा है x less than और इक्वल टू 6, फिर 7 पे x less than 6। अभी ये क्या होता है देखिए, फर्स्ट में लेस देन और इक्वल टू 6 बताऊंगा। इसका मतलब ये होता है लेस देन, नाम में ही समझ में आ रहा है, देखिए 6 से कम आना चाहिए। अगर लेस देन और इक्वल टू यानी लेस देन के सिंबल के नीचे अगर डैश डाल रहा है तो समझ जाना है कि आप लोगों को 6 से कम नंबर्स अज्यूम करना है और 6 भी अज्यूम करना है। अब बात ये रहेंगे फ्रेंड्स कि 6 से पहले नंबर तक लिखना है। अब शुरुआत कहाँ से करेंगे हम, अब वो क्वेश्चन पे डिपेंड है फ्रेंड्स कि वो शुरुआत कहाँ से करने के लिए बोल रहा है वो। जैसे कि सपोज इन्हें x belongs to n बोलकर बोल रहा है, n यानी कैपिटल N, तो अभी बोला मैं बिलोंग्स टू मतलब वो मौजूद है उस सेट में, यानी कि x belongs to n का मतलब नेचुरल नंबर, नेचुरल नंबर 1 से शुरू होता है। तो x less than और 6 का मतलब क्या होता है, 1 2 3 4 5 अप टू 6, इस तरह से रहेगा। अगर वो w लिखेगा होल नंबर तो 0 से शुरू होते हुए 6 तक रुकेगा। समझ में आ रहा फ्रेंड्स। सेम उसी तरह से सेवन्थ वाले में देखिए x less than 6, इसका मतलब ये होता है कि नंबर्स जो है 6 के अंदर ही आना चाहिए, 6 नहीं आना चाहिए। फिर बात यहाँ पर यह आएगी कि शुरुआत कहाँ से करें, वो भी क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा, या तो W या फिर N। अगर W दिया हुआ रहेगा तो जाहिर सी बात है 0 से शुरुआत होगी, ख़त्म इसका 5 पर होगा, ना कि 6। समझ में आ रहा होगा फ्रेंड्स आप लोगों को, ये टर्म्स का इस्तेमाल होगा सेट बिल्डर फॉर्म में। अगर इस टर्म्स को अगर आप लोग समझ गए तो सेट बिल्डर फॉर्म आसान हो जाएगा आप लोगों के लिए।
तो आज की क्लास में बस इतना ही। इंशाल्लाह हम अगली वीडियो में इस सेट notations को यूज़ करते हुए सेट बिल्डर फॉर्म के टाइप 2 पर स्टडी करेंगे फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करते हुए सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं हम अगले वीडियो में सेट बिल्डर फॉर्म के टाइप 2 के साथ। तब तक के लिए study well and take care.